Hello hi welcome to my cooking blog. ये मैं एक्चुअली हॉग डे स्पेशल कुछ बनाई थी तो जैसे आप वेजिटेबल चॉप बोलते हैं ना, वैसे ही कुछ बनाई थी, जो कि हार्ट शेप का था और हग डे भी था तो कुछ था हमारे यहाँ पे मंडे को हम लोग नो ऑनियन गार्लिक खाते हैं प्याज लहसुन नहीं रहता है तो वेजिटेबल चॉप थोड़ा अच्छा ऑप्शन था। इसके लिए मैं एक चम्मच जीरा, एक चम्मच साबुत धनिया, सूखी हुई लाल मिर्ची और कुछ पेपर दे के उसको रोस्ट करके मसाला बना दिया। अभी देखिए एक बीट और एक गाजर को अच्छे से कद्दूकस कर ली हूँ। उसके साथ थोड़ा सा मैं पीस ली हूँ और इसको ही हम लोग वेजिटेबल चॉप में यूज़ करेंगे। अभी देखिए उसमें पचफोरन डाली, फिर अदरक को कूट के और उसके साथ मिर्ची को थोड़ा सा फाइनली चॉप करके उसमें डाली हूँ। और अभी देखिए पहले मैं बीट रूट को डाल दी, उसके बाद थोड़ा सा हल्का फ्राई करने के बाद गाजर डाल के उसको अच्छे से भून रही हूँ। तो गाजर और देखिए बीट थोड़ा सा नरम हो गया, उसके बाद अभी मैं पीस डाल रही हूँ। डालने से बहुत अच्छा लगता है तो थोड़ा देर मैं ढक के इसको फ्राई कर रही हूँ। तो अभी देखिए ये अच्छे से नरम हो जा रहा है। अभी कुछ मसाला जैसे कि उसमें देखिए मैं ली हूँ। एक चम्मच चाट मसाला, नमक स्वाद अनुसार एक चम्मच रॉक सॉल्ट, उसमें देखिए चीनी भी ली हूँ। चीनी थोड़ा सा डालने से बहुत अच्छा लगता है इसका टेस्ट। उसके साथ हल्दी भी ली हूँ एक छोटा चम्मच तो इसको अच्छे से डाल के अभी हम लोग क्या करेंगे, अच्छे से भून लेंगे। उसको थोड़ा सा हल्का सा भूनने के बाद आप देख रहे हैं कितना अच्छे से हो गया और वो जो मसाला हम लोग रेडी करके रखे थे तो अभी ऊपर से मैं वही भुजिया मसाला हमारे यहाँ इसको बोलते हैं, वही भुजिया मसाला इसको डाल के अच्छे से अभी भून रही हूँ। तो देखिए भुजिया मसाला पूरा डाल के अच्छे से भूनने के बाद ये इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। अभी ऊपर से बादाम डाल रही हूँ, आप चाहे तो नारियल भी छोटा छोटा काट के इसमें डाल सकते हैं। अभी देखिए अभी मैं क्या कर रही हूँ, आलू दो बड़े से आलू को उबाल के रखी थी, उसको अभी दी हूँ क्योंकि इनके लिए आलू हमें ज़रूरी है। तो अभी देखिए इसको अच्छे से सौटे करने के बाद ये पूरा रेडी हो गया और रेडी होने के बाद इसको ठंडा करने के लिए छोड़ दी थी। उसके बाद देखिए अभी एक ठो स्लरी बनाऊँगी, उसमें ली हूँ दो चम्मच कॉर्नफ्लोर, एक चम्मच आटा। आटा के बदले में आप मैदा ले सकते हैं। उसमें देखिए लाल मिर्ची का पाउडर और थोड़ा नमक ली हूँ और यहाँ पे ली हूँ मैं सूजी। सूजी के बदले में आप ब्रेड क्रम्ब ले सकते हैं या पोहा भी ले सकते हैं या मुरमुरा का भी पाउडर ले सकते हैं। तो देखिए इसमें अभी स्लरी को मैं पानी दे के थोड़ा सा एक पतला सा घोल बनाएंगे, ज़्यादा आप इसको मोटा नहीं करेंगे, पतला सा घोल बना के अभी देखिए मैं ऐसे सिलेंड्रिकल शेप दे रही हूँ। आप कैसे भी कुछ शेप दे सकते हैं, हार्ट शेप दे सकते हो। नॉर्मली हम लोगों का वेजिटेबल चॉप ऐसे ही सिलेंड्रिकल शेप होता है। तो मैं वैलेंटाइन डे स्पेशल जैसे थीम के हिसाब से बना रही हूँ, तो इसलिए मेरे पास एक कुकीज़ कटर था जिसमें हार्ट शेप था। तो मैं अभी उसी से ही शेप बनाऊँगी। तो देखिए ऐसे करके दे दी और उसमें क्या कर रही हूँ, मेरे पास जो कुकीज़ कटर है उसको डाल के और नीचे से ऐसे काट दे रही हूँ। तो ये पूरा हमारा परफेक्टली हार्ट जैसा दिख रहा है और मैं भी और भी टाइटली इसको शेप दे रही हूँ क्योंकि अच्छे से निकल ना जाए उस साइड से। तो मैं पूरा अच्छे से इसको शेप दे दी। अभी मैं क्या करूँगी ना, इसको वही जो घोल है, वो जो स्लरी हम लोग बनाए थे वो स्लरी में डिप करेंगे। तो मैं क्या कर रही हूँ, अभी देख रही हूँ वो रेडी हो गया है, अभी स्लरी में डाल रही हूँ। उसके बाद मैं इसको क्या की चम्मच के ऊपर रख के उसको मैं क्या करूँगी, अभी सूजी में डालूँगी। और मैं एक हैंड यूज़ कर दी हूँ, फोक लाना भूल गई, मगर आप फोक से करेंगे क्योंकि दोनों हैंड आप तुरंत यूज़ नहीं करेंगे। उसमें क्या होता है ना, लास्ट टाइम आपको बोली थी बहुत सारा वेस्ट हो जाता है आपका ये ड्राई इंग्रेडिएंट। मैं एक बार सूजी के ऊपर डाल के फिर से स्लरी में दे रही हूँ और थोड़ा सा स्लरी निकाल के रखी हूँ क्योंकि मैं ऐसे ही झटपट कर रही हूँ ना, तो रावा में ज़्यादा डाल के वो स्लरी को मैं क्या करूँगी, ज़्यादा गाढ़ा कर दूँगी, तो इसीलिए ऐसे की हूँ। तो आप मगर क्या करेंगे, एक हाथ में आप ऐसे फोक लेंगे और दूसरे हाथ में ऐसे आप ऊपर से स्प्रिंकल करेंगे, तो आपका जो ये है ना सूजी इतना वेस्ट नहीं जाएगा या ब्रेड क्रम जितना वेस्ट नहीं जाएगा। तो देखिए ऐसे करके मैं सब बना दी और पूरा रेडी हो गया। तो देखिए मैं तेल गरम करने के लिए बिठाई थी और तेल गरम भी हो गया। अभी एक एक करके मैं हार्ट शेप और जितने सारे हैं उसको मैं फ्राई करूँगी। और इसको आप पूरा लो नहीं करेंगे या हाई फ्लेम नहीं करेंगे, मीडियम फ्लेम में ही करेंगे। तो क्या होगा ना, इसका कुरकुरापन भी अच्छा रहेगा। और क्या होता है ना, बीच का आप पूरा अच्छे से जैसे उसका फीलिंग होता है ना, बहुत अच्छा लगता है। थोड़ा टाइम दे के आप करेंगे बहुत अच्छा लगता है। अगर आप हड़बड़ी में पड़ा बहुत जल्दी जल्दी कर देंगे तो ये जैसे कि रावा हो या ब्रेड क्रम हो बाहर से जल जाएगा, वो दिखने में भी सुंदर नहीं लगता है। तो ये हमारा पूरा परफेक्टली रेडी हो गया वेजिटेबल चॉप, या आप बोला जाए तो वेजिटेबल कटलेट, जो कि आपका ये हार्ट शेप का और गाजर और बीन्स तो दोनों फ्रेंड है, तो दोनों मिलके हक करके ऐसे बना दिए आपका डे को स्पेशल। तो आपको ये वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thanks for watching.